असला आलेकुम नाजियें, आज हम बनाएंगे पचमेल दाल, जिसके लिए मैंने लिया है, दो टेबिल स्पून मुंग के चिलकों की दाल, दो टेबिल स्पून उरत की चिलकों की दाल, तीन टीस्पून मसूर की दाल, तीन टीस्पून अरहर की दाल, चार टीस्पून चने की 2 defence चुक्णर करें से तुख 15 ज़ाएं दाल, 10 गरम मसालाइन में थोटए ही प्यास, मोटे तुकड़ों में बाधे तीज पत्ते और भगार करें से 5 टेश्पूंद, देशी घी और एक चोटी प्यास बारीक कटी होई जो मैंने यहां दो तरह की उरत की दाल और दो तरह की मुंकी दाल इस्तिमाल की है इस तरह इससे पचमेल डाल बनेगी अब मैं सारी दालों को मिलाकर आदे घंटे के लिए भीगो कर रख दूँगी हमारी दाल आदे घंटे आधे बीग चुकी है हम इसका पानी निकाल देंगे अब हम कुकर में डाल डालेंगी और इसमें डालेंगे लैल मिर्श पाॉडर रंय वादिया पॉडर आदी पॉडर नमक अक हरी मिर्च ऐदी अ प्यास अदरक इसपत्त और लसन का पेस्ट और तकरीबान 500 अमेल पानी ड दाल का धकन लगा देंगे और दो सीटी आने तक तेज गैस पर पकाएंगे फिर गैस हलका करके 5-7 मिनट के लिए छोड़ देंगे अब कुकर खोलेंगे गैस अन करेंगे और दाल को अच्छे से चलाएंगे अब इसमें 100 ml पानी डाल कर खतकी आने तक पकाएंगे खतकी आ गई है अब गैस बन कर देंगे अब इसमें उपर से डाल देंगे गरम मसाला पॉडर और इसे डखककर छोड़ाइंगे जब तक हम भगार तयार करें एक पैन में डालेंगे देसी घी ये गर longo हो जाएगा तो इसमें डालेंगे प्यास के त seráalla को ब्राउन होने तक नेक दूलने लेंगे इसे जिला को चुछ डाल नेकिittel के लाटाल दाल को कि लिए भातोल आपकी पचमेल तमाचे तयार है इसे गरम गरम सर्फ करें अगर आपको इसा प्सक्सक्राइब करई हो दो इससे लाइक को शेर करें ओ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना कि भूलें जुए्ग में लगा सक्षी उप्алाइडस